नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हैं और आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी की बात है, एक नई वैकेंसी निकली हुई है, इसके बारे में आप पूरी जानकारी लेना चाहते तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ऐसी वीडियो सबसे पहले आपके लिए लाता रहता हूँ। दोस्तों दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं Navodaya Vidyalaya Samiti की तरफ से वैकेंसी है दोस्तों, टीचिंग व नॉन टीचिंग के लिए रिक्रूटमेंट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों कब से फार्म भरने शुरू होंगे। दोस्तों पंद्रह एक दो हज़ार उन्नीस से फार्म भरने शुरू होंगे और लास्ट डेट दोस्तों इनकी चौदह दो दो हज़ार उन्नीस और लास्ट डेट पे एग्ज़ाम की दोस्तों पंद्रह दो दो हज़ार उन्नीस। एग्ज़ाम आपका मार्च दो हज़ार उन्नीस में होगा दोस्तों और एडमिट कार्ड आपके मार्च दो हज़ार उन्नीस में आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। दोस्तों फीस की बात करते हैं, प्रिंसिपल का आप फार्म फिल करोगे तो दोस्तों आपके यहाँ पर पंद्रह सौ फीस लगेगी। असिस्टेंट ग्रुप सी की करोगे तो आपके यहाँ पर आठ सौ रुपये, पीजीटी टीचर के करोगे तो हज़ार रुपये और S C S T P H की यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगेगी। और ऑल कैटेगरी फीमेल है तो दोस्तों फीमेल की भी यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगेगी। दोस्तों आपको ये फीस ऑनलाइन अप्लाई करनी है और आपको ये फार्म भी ऑनलाइन अप्लाई करना है। दोस्तों टोटल पोस्ट की बात करते हैं, यहाँ पर टोटल पोस्ट दो सौ इक्यावन है। प्रिंसिपल की दोस्तों यहाँ पर प्रिंसिपल की टोटल पोस्ट पच्चीस है और जनरल की बारह है और बी सी की सात है, एस सी की चार है, एस टी की दो है और एज आपकी पचास होनी चाहिए दोस्तों, अठारह से पचास। एलिजिबिलिटी की बात करते हैं दोस्तों, मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास, उसमें पचास मार्क्स होने चाहिए, बीएड एग्जाम पास होना चाहिए, पचास पंद्रह ईयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों आपके पास। असिस्टेंट कमिश्नर में दोस्तों टोटल पोस्ट तीन है, जनरल की एक है, ओबीसी की एक है, एससी की एक है, एसटी की यहाँ पर कोई नहीं है दोस्तों। आपकी एज की बात करते हैं, यहाँ पर पैंतालीस होनी चाहिए, अठारह से पैंतालीस। Bachelor degree in any stream, आठ ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। असिस्टेंट ग्रुप सी की दोस्तों टोटल पोस्ट दो है, जनरल की दो है और किसी कैटेगरी की कोई नहीं है दोस्तों। एज की बात करते हैं दोस्तों, आपकी एज अठारह से तीस होना अनिवार्य है। और एलिजिबिलिटी की बात करते हैं दोस्तों, bachelor degree in any stream, computer knowledge होनी चाहिए दोस्तों आपको। Computer operator group C total post तीन है, जनरल की दो है, ओबीसी की एक है। एज दोस्तों अठारह से तीस, bachelor degree in any stream, one years computer diploma, skill typing knowledge.
पीजीटी बायोलॉजी की दोस्तों सोलह पोस्ट है, जनरल की नौ है, ओबीसी की चार है, एससी की दो है, एसटी की एक है। एज दोस्तों आपकी चालीस, master degree in subject with at least minimum पचास मार्क्स। बायोलॉजी की दोस्तों आपको नॉलेज होना अनिवार्य है जब आप इस फार्म को अप्लाई कर पाओगे। पीजीटी केमिस्ट्री दोस्तों आप जिनका फार्म भरोगे बायोलॉजी, केमिस्ट्री, कॉमर्स, इकोनॉमिक, इनका आपको ज्ञान होना अनिवार्य है दोस्तों जब आप इस फार्म को भर सकोगे और आपके पचास मार्क होना अनिवार्य है। केमिस्ट्री में दोस्तों पीजीटी केमिस्ट्री में जनरल की बारह है, ओबीसी की सात है, एससी की चार है, एसटी की दो है, टोटल पोस्ट पच्चीस है। कॉमर्स की दोस्तों दस है, छः है, तीन है, दो है, टोटल पोस्ट इक्कीस है। पीजीटी इकोनॉमिक्स की दोस्तों जनरल की अठारह है, ओबीसी की दस है, एससी की छः है, एसटी की तीन है, टोटल पोस्ट सैंतीस है। पीजीटी ज्योग्राफी की दोस्तों बारह है जनरल की, ओबीसी की चार है, एससी की यहाँ पर सात है, एसटी की यहाँ पर दोस्तों आपकी दो है और टोटल पोस्ट पच्चीस है। पीजीटी हिंदी की यहाँ पर दोस्तों जनरल की यहाँ पर पाँच है, ओबीसी की तीन है और एससी की दो है और एसटी की एक है और टोटल पोस्ट ग्यारह है। हिस्ट्री की दोस्तों दस है जनरल की और ओबीसी की छः है और एससी की तीन है, एसटी की दो है और टोटल पोस्ट आपकी इक्कीस है। पीजीटी मैथ की भी आप देख सकते हैं दोस्तों आठ पाँच तीन एक टोटल पोस्ट सत्रह। पीजीटी फिजिक्स की देख सकते हैं दोस्तों टोटल पोस्ट चौंतीस है। पीजीटी आईटीआई IT की देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जनरल की पाँच है, ओबीसी की तीन है, एससी की दो है, एसटी की एक है, टोटल पोस्ट ग्यारह है। आपकी एज चालीस होना चाहिए दोस्तों। बीसीए आपकी BSc, BTech, BTech, MTech, BCA degree in computer science IT है तो दोस्तों आप इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसका मैं ऑफिशियल नोटिस आपको दिखा देता हूँ। ये इसका ऑफिशियल नोटिस है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऑल इंडिया वाले इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, आपको मैं पहले ही बता देता हूँ। ये आपको जानकारी मैंने पहले ही दे दी है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं किस किस के लिए कितनी पोस्ट है। दोस्तों आपका एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर आएगा, आपको मैं दिखा देता हूँ। अहमदाबाद आप यहाँ पर देखते हैं, अमृतसर, अजमेर, इलाहाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, पंचकुला, मोहाली, चेन्नई, देहरादून, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। आपका एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर आएगा और एक यहाँ पर आएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके।
आप यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन देख सकते हैं दोस्तों, इनमें इतनी क्वालिफिकेशन होना अनिवार्य है जब आप इस फार्म को अप्लाई कर पाओगे। वो जानकारी आपको मैंने पहले दे दी है दोस्तों। कास्ट शेड्यूल देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप एस सी एस टी को पंद्रह ईयर्स की छूट, ओ बी सी को यहाँ पर तेरह की, जनरल को दस की, यहाँ पर ये बताया गया दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपका सिलेक्शन किस प्रकार होगा दोस्तों, आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, फिर इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा। कट ऑफ के हिसाब से आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा, यहाँ पर बताया गया दोस्तों। आप इस वीडियो को पॉज कर सभी जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों इस नोटिफिकेशन का आपको मैं नीचे लिंक दे दूंगा और आप इस फार्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं उस वेबसाइट का भी लिंक आपको मैं नीचे दे दूंगा। यहाँ पर डेट बताई गई है दोस्तों, आप कब से फार्म भरना शुरू हो चुके हैं। दोस्तों आपको ये जानकारी मैंने पहले दे दी है। दोस्तों इसका ऑफिशियल नोटिस आपको मैं दिखा देता हूँ। ये इनकी ऑफिशियल साइट है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। Navodaya Vidyalaya Samiti, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका भी लिंक आपको मैंने नीचे दे दूँगा। दोस्तों आपको और कोई भी आपका डाउट हो दोस्तों आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें और आप इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का आपका दिन शुभ रहे। देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।